नमस्ते, जय हिंद साथियों। मेरे प्यारे बच्चों, इसमें हम लोग बात करेंगे अनुपात समानुपात का सबसे बेहतरीन क्वेश्चन, जो बच्चे बच्चियों को सबसे ज्यादा दिक्कत करता है। देखिए, मेरे पास कुछ सवाल हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, कह रहा है मेरे भाई कि ए संबंधे बी प्लस सी बराबर तीन संबंधे नौ। दूसरा कह रहा है, यहाँ देखिए, कह रहा है मेरे भाई सी संबंधे ए प्लस बी बराबर दस संबंधे कितना, चौदह। समझ पाए? कहेंगे सर इतनी बातें हमको समझ में आ गई। इसके बाद हमसे कुछ भी पूछ सकता है, पूछ सकता है मेरे भाई, कह सकता है कि ए संबंधे बी संबंधे सी बताइए, कुछ भी पूछ सकता है। लेकिन यहाँ पूछा है कि बी संबंधे ए प्लस सी का मान बताइए। कुछ भी पूछे उससे कोई दिक्कत नहीं, बस आराम से समझने की कोशिश करिए। देखिए, पता है इसको हम जोड़ लेते हैं तो इसका मान बारह हो जाएगा, क्योंकि तीन और नौ कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। पता है यहाँ देखिए दस है चौदह है, इसको जोड़ेंगे तो हम चौबीस पाएंगे, क्योंकि दस और चौदह कितना होता है, चौबीस होता है। पता है इसका एलसीएम ले लेते हैं, इसका मान चौबीस आ जाता है। देखिए बारह दूना के चौबीस, यहाँ दो आया, चौबीस एकम चौबीस, यहाँ एक आया। कहेंगे सर इतनी बातें समझ में आ गई। देखिए इसका गुणा इसमें होता है, फिर इसका गुणा इसमें होता है, समझ पाए? तो देखिए दो का गुणा तीन में करेंगे तो छह, और जो छह आएगा ये ए की वैल्यू आएगी, तो यानी कि ए का मान कितना आ गया मेरे भाई, छह आ गया। कहेंगे सर बहुत अच्छा। यहाँ देखिए सी है और यहाँ पर देखिए दस है, एक का गुणा दस में करेंगे तो दस आ जाएगा, कहेंगे कि सी की वैल्यू दस आ जाएगी। समझ पाए? अब मेरे पास बी की वैल्यू चाहिए, तो पता है ये देखिए दस और छह सोलह हो जाएगा, लेकिन मेरे पास चौबीस है तो चौबीस में से सोलह को माइनस कर देंगे, तो जानते हैं यहाँ पर आठ आ जाएगा। अब ये कट भी सकता है, तो देखिए दो तिहाई छह, दो चौके आठ, और ये देखिए दो पांचे दस हो जाएगा। तीन संबंधे चार संबंधे कितना आ गया, पांच। लेकिन पता है पूछा है बी संबंधे ए प्लस सी, तो मतलब देखिए बी की वैल्यू कितनी है, तो चार है। ए प्लस सी चाहिए, मतलब इन दोनों को जोड़ना है, तो तीन में पांच जोड़ेंगे तो आपका आठ आ जाएगा, और इसी को हम कटा देंगे तो चार एकम चार और चार दूना के आठ। फाइनल उत्तर एक संबंधी दो, यही उत्तर है। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है।
ठीक है, इसी आधार पर एक सवाल और हम आपको देते हैं बनाने के लिए। देखिए अब तो समझ गए होंगे डायरेक्ट। देखिए पता है, ये देखिए ये पूरा टोटल तीन हो जाएगा, बार बार नहीं लिखा जाता है। ये देखिए ये पूरा का पूरा चार हो जाएगा। अब आपको पता है कि तीन और चार का एलसीएम बारह हो जाएगा। कितना हो जाएगा? बारह। अब देखिए तीन चौके बारह, चार बार जाएगा, चार तिहाई बारह। समझ गए होंगे। अब आपको पता है कि यहाँ ए है और इसका गुणा इसमें हो जाएगा तो ए की वैल्यू चार आ जाएगी। कहेंगे सर बहुत अच्छा। यहाँ देखिए बी है और इसका गुणा इसमें हो जाएगा तो तीन एकम तीन हो जाएगा। अब आप बताइए चार रुपया तीन रुपया सात रुपया, लेकिन मेरे पास है बारह रुपया, तो बचेगा कितना रुपया? पांच रुपया। तो फाइनल उत्तर हम बोल सकते हैं चार संबंधे तीन संबंधे पांच, यही उत्तर है। धीरे धीरे हमारी बातें आपको समझ में आ रही होगी। ठीक है, एक सवाल और ये आपके लिए है, इसका मान हमको बता देना कि कितना आएगा। संबंधे बी प्लस सी का मान इतना है, बी संबंधे ए प्लस सी का मान इतना है, तो ए संबंधे बी संबंधे सी का मान कितना होगा हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। और ये आपको वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा बाबू। ठीक है, इसका दूसरा पार्ट बहुत जल्द अपलोड करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।